नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi। तो कल मिल रहे हैं हम लोग बेंगलोर में, मिलना चाह रहे हो तो समय ले सकते हैं। आज एक स्पेशल दिन है, सावन नागपंचमी, जब हम ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु को शांत करने का कुछ उद्यम कर सकते हैं, कुछ प्रयास कर सकते हैं। राहु को कैसे शांत किया जाए, इसके लिए एक प्रयास आज के दिन किया जा सकता है। क्या रहेगा वह प्रयास, किस प्रकार से हर राशि वाले भोलेनाथ को रिझाते हुए राहु तक का रास्ता तय करेंगे, इसकी जानकारी देंगे। पंचानवे प्रतिशत पर की चैलेंजिंग स्टेज के साथ राशिफल लेकर के आता हूं। लंबा बताता हूं, भले ही ब्रीफ करना पड़ता है, लेकिन ज्योतिष विज्ञान में जिनको रुचि है उनको आनंद आता होगा कि किस प्रकार से गोचर हम पर असर करता है, क्या हम आपको बताएंगे, ये पूरी जानकारी हम देने वाले हैं। तो बेंगलोर वाले तैयार हो जाएं कल मुलाकात करने के लिए, हम आपके साथ बैठेंगे। राशिफल के विषय में जानकारी पूरी दें। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण मास शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि है आज। पूरे दिन चंद्रमा कन्या राशि में शाम पांच बजकर उनतीस मिनट तक, इसके बाद तुला में प्रवेश। पूरे दिन आज चित्रा नक्षत्र रहेगा, मंगल का नक्षत्र है ये, और योग रहेगा शुभ। तदनुसार दिनांक 21 अगस्त दिन सोमवार। सोमवार को राहुकाल का समय नोट कर लीजिएगा, प्रातः साढ़े सात से नौ, और गुलिक काल का समय होता है दोपहर एक तीस से तीन बजे तक। राहुकाल नए और शुभ कार्यों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित होता है, लेकिन गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। तो आइए अब शुरुआत करते हैं। मेरे ख्याल से तो मैं शत प्रतिशत सत्य भविष्यवाणी करता हूं, लेकिन पांच प्रतिशत प्रकृति के लिए छोड़ देता हूं कि नाथ भूल चूक लेनी देनी। तो पहला ऐसा राशिफल का कार्यक्रम आप लोग प्राप्त कर रहे हैं जहां चैलेंज हो रहा है भैया शाम को सुन लेना, पंचानवे प्रतिशत सही रहेगा। अब कुछ ऐसे लोग आ जाते हैं जो जलनखोर हैं, वो दस प्रतिशत होते हैं, वो लिखेंगे कि नहीं कुछ नहीं मिला, कुछ मैच नहीं हुआ।
अब मैच नहीं हुआ ये कैसे संभव है? इसका मतलब तो ज्योतिष शास्त्र में झूठा है। हम तो दो दूनी चार बोल रहे हैं, आप कह रहे हैं ना पांच होना चाहिए था, पांच नहीं हुआ, आप ऐसा कह रहे हैं, तो ये संभव है? संभव ही नहीं है। मतलब सत्य ना हो ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, क्योंकि मैं सूत्र के साथ दे रहा हूं ना, हम तुक्का नहीं मार रहे हैं। बाकी ज्योतिषियों की तरह हम तुक्का नहीं मार रहे हैं कि आज नौकरी लग जाएगी। कैसे लगेगी हम बता रहे हैं, हम बता रहे हैं कि कार्य क्षेत्र में क्या होगा, वो हम लॉजिक के साथ बता रहे हैं कि चंद्रमा चंद्रमा जिस नक्षत्र में है वो नक्षत्र, आप उस नक्षत्र का स्वामी आपकी राशि से कहाँ बैठा है, उसकी दृष्टियां कहाँ कहाँ हैं, हम तर्क के साथ दे रहे हैं। तो ये झूठ होने का तो, गलत होने का तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, मतलब सवाल ही नहीं पैदा होता। हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये तुक्का नहीं है, ये कैलकुलेशन है। तो कैलकुलेशन कैसे गलत हो सकता है? दशमेश की दसम पर दृष्टि है तो प्रमोशन तो देने देना है, गलत कैसे हो सकता है? आप बायस्ड होकर के, दुराग्रही होकर के, पूर्वाग्रही होकर के santosh santoshi को उंगली करने के लिए आप कुछ भी कर लीजिए। गणित में दो दूनी चार होता है, पौने और सवा की गुंजाइश नहीं होती है। Always mind it. ज्योतिष को जीता हूं मैं, आत्मसात करता हूं। ज्योतिष में इतिहास बनेगा एक दिन, बस देखते जाइए आप क्या होने वाला। और अब जानते हैं आज की अनोखी भविष्यवाणी। मेष राशि, आज का दिन चंद्रमा शाम तक कन्या में है, लेकिन नक्षत्र आपका अपना है, तो चिंता की आवश्यकता नहीं है। आज लाइट नहीं है इसलिए एसी नहीं चल रहा है, पसीने होते रहेंगे बीच बीच में, तो <laughs> क्या किया जाए, नेचुरल है मामला सारा ना।
तो नक्षत्र आपका अपना है, इसलिए चिंता की आवश्यकता नहीं है। टेंशन काहे का? छठे के चंद्रमा से कुछ ज़्यादा परेशान होना नहीं है। पढ़ाई तो आप आज कर ही लेंगे, शिक्षा में स्थिति अच्छी ही रहेगी। व्यापार के लिए मामला थोड़ा सा प्लस माइनस दिखता है। बिजनेस में आपको उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हो आप तो ये आपके लिए अनोखा है। आज यात्रा का विशेष आयोजन आपके लिए किया जाएगा, कहीं भेजा जाएगा। यात्रा में स्पेशल आपको लाभ मिलेगा और आप सकारात्मक रहेंगे। व्यापार में थोड़ा सा उतार चढ़ाव, बहुत थोड़ा सा संभव है। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते होंगे तो यहाँ पर मैटर थोड़ा बहुत गड़बड़ होगा, बातों बातों में कुछ उलझने आपको परेशान करेंगी। लेकिन सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज का दिन कुछ स्पेशल शुभत्व प्रदान कर रहा है। दाम्पत्य जीवन हर कदम पर सकारात्मकता का परिचय कराएगा। थोड़ा बहुत भटकाव एक की तरफ से हो सकता है। लव लाइफ बम बम स्थिति में है। बड़ी उपलब्धि आज यहां पर है, विवाह की स्थिति पैदा हो रही है। स्वास्थ्य के मामले में आज मेष राशि वालों को बुध परेशान करेगा। Over thinking, anxiety, digestion problem आदि संभव है। मेष राशि वाले आज नाग देवता को, राहु को प्रसन्न करने के लिए शिवलिंग पर गुलाब जल अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृषभ राशि 21 अगस्त, पढ़ाई में पूर्ण रूपेण लाभ के योग हैं। शिक्षा आपके लिए आज अलग जोन में तैयारी करवा रही है। चंद्रमा का प्रभाव पंचम भाव में ही है। द्वादशेश का नक्षत्र होने के कारण, चित्रा नक्षत्र होने के कारण, पंचम से अष्टमेश के नक्षत्र में होने के कारण आज कुछ अंदर से ही आप स्वयं से लड़ते हुए प्रतीत होंगे।
व्यापार मेहनत मांग रहा है, दसम से तृतीय के नक्षत्र में है, द्वादश भाव दसम से तृतीय पड़ता है, तो आज व्यापार में पराक्रम करना पड़ेगा, जद्दोजहद करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज बाहर से कोई खुशखबरी मिल रही है, कोई दोस्त आपकी मदद के लिए आगे आएगा। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव आज बढ़ेगा, काम में मन कम लगेगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज सोच समझकर फैसला लेना होगा। वृषभ राशि 21 अगस्त नागपंचमी सोमवार, मैरिड लाइफ, यहां पर आज एक दूसरे को आप शत्रु की तरह ट्रीट करेंगे। विवादास्पद स्थिति पैदा हो रही है, अचानक कुछ उतार चढ़ाव बढ़ेगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, अंतरंगता रहेगी, एक दूसरे को समर्पण भाव से देखेंगे, किसी तरह की चिंता नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, किडनी की समस्या आज बनी हुई दिखाई देती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आज वृषभ राशि वालों को प्रयोग के तौर पर राहु को संतुलित करने के लिए, भोलेनाथ को रिझाने के लिए नागपंचमी स्पेशल उपाय भैया क्या है आज वृषभ वालों का? बहुत छोटा सा प्रयोग हम आपको बताते हैं। दाहिनी हथेली पर सरसों का तेल रखिए, मंगल का प्रतीक, शनि का प्रतीक, और शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए। नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव शंभू कैलाश। ये होता है रोंगटे खड़ा होना जो हमने वीडियो डाला था। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत तिरपन। मिथुन राशि, शिक्षा अनोखे अंदाज में है, पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं। व्यापार थोड़ा सा आज उतार चढ़ाव देगा, बिजनेस को लेकर के आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। आलस्य आएगा, चौथे भाव का चंद्रमा है शाम तक, फिर तृतीय भाव में आ जाएगा, पंचम में आ जाएगा शाम के बाद। लेकिन शाम बीतते बीतते साढ़े पाँच छः बजे तक तो पूरा दिन तो इसी को देखना है, कन्या के ही चंद्रमा को। प्राइवेट सेक्टर में जॉब वालों के लिए आज प्रभाव आपका, वर्चस्व आपका बढ़ रहा है, कदम दर कदम शुभत्व आपका बढ़ रहा है।
सरकारी क्षेत्र में कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट होगा। प्रमोशन, आज आपकी प्रसिद्धि, आपका वर्चस्व बढ़ता हुआ दिखाई देता है। मिथुन राशि, दाम्पत्य जीवन में आज जैसे कोई प्रतिद्वंदी आ गया है। पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी साफ साफ दिखाई देती है। लव लाइफ आज उसका क्षय होगा। कोई एक ऐसा आपको आज धोखा दे सकता है जिस पर आप बहुत विश्वास करते हो। स्वास्थ्य के मामले में आज घुटना परेशान करेगा। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि मिथुन है? आज भोलेनाथ की शरण में चल करके शिवलिंग पर चीनी का बुरादा, बुरा चीनी कहते हैं, उसको आप अर्पित करें और फिर जलाभिषेक करें, जल चढ़ा दें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, बहुत सकारात्मक दिन नहीं कहा जाएगा क्योंकि थर्ड हाउस में चंद्रमा का संचरण है, लेकिन नक्षत्र स्वामी आपका योग कारक है, तो आज अकस्मात कुछ बड़ा शुभ हो जाएगा। पढ़ाई अच्छी है, कहीं कोई दुराव नहीं। शिक्षा में तो आप बहुत मजबूती प्राप्त कर रहे हैं। व्यापार में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। बिजनेस की स्थिति आज कष्ट साध्य है, कारण आपकी लापरवाही और गलत निर्णय सिद्ध हो जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ मेहनत एक्स्ट्रा करके बॉस को खुश करने का मौका प्राप्त होगा। उस मौके को भुना लेंगे अगर आपने हमारा राशिफल देखा है। आज कर्क राशि वालों को, अपने कर्क राशि वाले मित्रों को ये वीडियो भेजना चाहिए। भैया सरकारी क्षेत्र वालों के लिए क्या है आज? आप पर आज भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा है, तो आज प्रमोशन आपको प्राप्त हो रहा है। नक्षत्र से यहां पर आप बलवान हैं, ध्यान दीजिएगा। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो थर्ड हाउस के चंद्रमा के कारण मन थोड़ा सा खिन्न तो होगा, लेकिन आप उसको संतुलित कर सकते हैं। और लव लाइफ की बात करें तो एक मैटर आज कोई पुराना जग के आपके सामने आएगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना है कर्क वालों को? आइए भोलेनाथ के दरबार में चलते हैं। शिवलिंग पर गुलाब जल और काले तिल अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 50। सिंह राशि, मानसिक प्रसन्नता का दिन है, मन खूब प्रसन्न है आज। द्वितीय भाव में चंद्रमा है, परिवार में खुशी का वातावरण रहेगा। कोई दोस्त पुराना आज बिछड़ा हुआ आपके घर आएगा। शिक्षा में प्रभाव नहीं है, शिक्षा अच्छी चलेगी। सिंह राशि 21 अगस्त, व्यापार को आज कुछ बल दे दीजिए। बिजनेस में सोच समझकर आज बड़ा फैसला लीजिए। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हो तो आपके लिए कुछ नए रास्ते खुल रहा है आज। सरकारी क्षेत्र में सुधार स्वतः हो रहा है। पति पत्नी एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव दिखाएंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक रहेगा, किसी तरह की स्थिति खराब नहीं है। लव लाइफ अनुकूलता है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, प्रभाव और वर्चस्व आपका बढ़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख की समस्या, किडनी की समस्या और डाइजेशन की समस्या हो सकती है। द्वितीय भाव में चंद्रमा है, मंगल का नक्षत्र है, आंखों की दिक्कत तो देना ही देना है। अष्टम पेश की दृष्टि है तो पेट की समस्या देना ही देना है। उपाय क्या करना है सिंह राशि वालों को? प्रयोग के लिए भोलेनाथ के मंदिर में जाकर कच्चा दूध अर्पित करते हुए शिव का ध्यान करें। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत 53। कन्या राशि, आपकी ही राशि में चंद्रमा है। बोलो चंद्रदेव भगवान की जय। पढ़ाई तो भैया आज छक के करेंगे, शुभ स्थिति है। लेकिन अब देखिए यहां पर जो नक्षत्र है और उसका प्रभाव बड़ा ज्यादा रहता है, तो वो तृतीयेश का नक्षत्र है और अष्टमेश का नक्षत्र है। तो लग्न में चंद्रमा संतुलित तो करेगा आपको बाकी सारी चीजों को, लेकिन आठवां, तीसरा और एकादश, एकादश कैसे? एकादशेश होकर चंद्रमा आपकी राशि पे है, तो तृतीय भाव, अष्टम भाव और ग्यारहवां भाव, ये तीनों भाव आज आपके एक्टिवेट हो गए। ऐसी स्थिति में पढ़ाई तो आज गई, शिक्षा में कुछ न कुछ अड़चन, अवरोध, परेशानी आनी ही आनी है। मेंटली प्रिपेयर रहिए।
व्यापार आज सिर्फ श्रम लगेगा, इनकम थोड़ा सा मुश्किल है। हालांकि एकादशेश होकर चंद्रमा आए हैं तो थोड़ा बहुत 19-20 तो करेंगे। अच्छा, व्यापार की बात करें तो कुछ रिस्क लेना पड़ेगा आज थोड़ा बहुत। प्राइवेट सेक्टर भैया मेहनत बहुत करना है आज, बॉस की बात को सुनकर समझकर कर लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज कुछ स्थितियां सकारात्मक है, आप कुछ बड़ा फैसला करेंगे। दाम्पत्य जीवन में आज कितना भी नोक झोंक होगा, शाम तक सब कुछ सेटल्ड हो जाएगा। लव लाइफ, अब यहाँ पर कन्या राशि वालों के लिए एकादश में पंचमेश, पंचमेश छठे में है शनिदेव। ये स्थिति कुछ कुछ ठीक है, मिला जुला करके लव लाइफ में आपको परेशान नहीं होना है। स्वास्थ्य के मामले में आलस्य आएगा आज, थोड़ा सा लेजीनेस, कंधों में दिक्कत और कमर में दिक्कत हो सकती है। उपाय क्या करना है? ओम नमः शिवाय। शिव पंचाक्षरी मंत्र का 108 बार जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत 57। तुला राशि, मानसिक प्रसन्नता का दिन है। शिक्षा में आज कुछ सुधार हो रहा है। द्वादश स्थान के चंद्रमा द्वितीयेश का नक्षत्र और सप्तमेश का नक्षत्र आपके लिए शिक्षा क्षेत्र में कुछ विशेष उपलब्धि अर्जित करवाएगा। व्यापार के लिए समय थोड़ा सा प्रतिकूल है। बिजनेस में परिस्थितियां उल्टी सीधी हो रही हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज अच्छा फल दे रहा है, किसी तरह की समस्या नहीं है। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे काम का परिचय कराएगा। दाम्पत्य जीवन आज तुला राशि वालों के लिए सप्तमेश के ही नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है, तो पति पत्नी के बीच तालमेल तो बैठा रहेगा, लेकिन कुछ विवाद हो सकता है, इस पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। लव लाइफ में आज उतार चढ़ाव के साथ शुभ स्थिति आ रही है। स्वास्थ्य के मामले में आपका प्रभाव बढ़ेगा।
आज समय पर दवाओं का सेवन आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। स्वस्थ महसूस करेंगे, एनर्जेटिक महसूस करेंगे। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? शिवालय में जाकर के सोंठ और गुड़ शिवलिंग पर अर्पित करें और वही प्रसाद रूप में ग्रहण करें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन। कल तो मुलाकात हो रही है बेंगलोर में, लेकिन चंडीगढ़, गुवाहाटी, सिलीगुड़ी आदि शहरों में कब मिल सकते हैं उसके लिए देख लीजिए हमारा छोटा सा ब्रेक में पूरा डिटेल। हम जल्दी वापस आते हैं।
आइए आपको बताते हैं संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम के बारे में। तीन और चार सितंबर को चंडीगढ़, नौ और दस सितंबर गुवाहाटी, पंद्रह और सोलह सितंबर लखनऊ, सत्रह और अट्ठारह सितंबर पटना, उन्नीस और बीस सितंबर सिलीगुड़ी, इक्कीस और बाईस सितंबर कोलकाता, तेईस और चौबीस सितंबर रांची और पच्चीस और छब्बीस सितंबर सतना में आप संतोषी जी से मिल सकते हैं। मिलने के लिए नौ नौ एक ज़ीरो दो नौ एक आठ पाँच ज़ीरो पर अभी कॉल करें या नौ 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 ज़ीरो दो चार ज़ीरो नौ नौ पर व्हाट्सएप करें। वीडियो कॉल की सेवा भी उपलब्ध है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। देख रहे हैं आप लोग jyotish disha satya ki raah, मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. तो समझ लिया होगा आप कब कहां हमसे मुलाकात कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं वृश्चिक राशि का पंचानवे प्रतिशत प्लस सटीक भविष्यवाणी दिनांक 21 अगस्त दिन सोमवार का। वृश्चिक राशि, चंद्रमा एकादश भाव में लेकर के बैठ गए, कोई चिंता वाली बात नहीं, सब कुछ पॉजिटिव होगा। पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में सुधार भी आज है, बेहतर करेंगे। चंद्रमा की पूर्ण दृष्टि आपके पंचम भाव को सुशोभित कर रही है, तो पंचम भाव जागृत रहेगा, पढ़ाई तो आप करते रहेंगे। पंचम भाव मोहब्बत का भी होता है, उससे न जगा लीजिएगा। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में कुछ उतार चढ़ाव नहीं है। आज आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व रहेगा। बिजनेस में आज कुछ अच्छा अपने आप होगा, रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए रास्ते खुलेंगे, सकारात्मक परिणाम दिखेगा।
सरकारी क्षेत्र में कई प्रकार से नकारात्मकताएं आ सकती हैं। आज मनमुटाव हो सकता है, बॉस के साथ कुछ उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। दाम्पत्य जीवन गजब का है, बहुत अनुकूल है, परिस्थितियां बेहद करीब हैं। संतान के निमित्त प्रयास सफल होगा, संतान के ऊपर प्राउड होगा। आज ससुराल से रिश्ते को मधुर करने का दिन कहा जा सकता है। मैरिड लाइफ के लिए एकादश भाव में चंद्रमा का संचरण सदैव सकारात्मक रहा है। लव लाइफ, आज जैसे प्रेम संबंधों की बाढ़ सी आ जाएगी। किस किस को प्रपोज करें, कुछ ऐसा भाव आपके अंदर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन गले में खांसी, खराश और थोड़ा सा माइग्रेन की समस्या हो सकती है, अधकपारी। प्रयोग क्या करना चाहिए वृश्चिक राशि वालों को? आज उपाय के तौर पर अपने हाथों से किसी जरूरतमंद को कुछ खाने के लिए देते हुए शिवलिंग पर कच्चे दूध का अभिषेक कर दें, प्रणाम कर लें, शुभत्व बना रहेगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत तिरपन। धनुराशि, दिनांक 21 अगस्त। आप पढ़ाई में तो आज कुछ बड़ा कर ही रहे, शिक्षा अनोखी है, हर कदम पर शुभ विचार रहेंगे, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार धनुराशि वालों के चूंकि दसम में चंद्रमा आ गए हैं और पंचम अष्टम के नक्षत्र में है, पंचम द्वादश के नक्षत्र में है, जो कि पंचम से अष्टम पड़ता है। असल में वृश्चिक और मेष षटाष्टक होते हैं, छः आठ का संबंध, वृश्चिक से मेष छठे में और मेष से वृश्चिक अष्टम में। तो पंचम अष्टम मेरे मुंह से निकला इसीलिए क्योंकि मेष पंचम से देख रहे हैं तो अष्टम में ही है। तो पढ़ाई की स्थिति सुदृढ़ तो है आज, शिक्षा में कहीं कोई दोष नहीं है। व्यापार को उतार चढ़ाव मैं देख रहा हूँ, बिजनेस में मामला गड़बड़ है धनुराशि वालों के लिए।
प्राइवेट सेक्टर आज कुछ अच्छा कर रहा है, परिस्थिति आपके अनुसार है। सरकारी क्षेत्र में मामला गजब का है, मेहनत का पूरा परिणाम मिल रहा है, आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व बना हुआ है। दाम्पत्य जीवन सप्तम से चतुर्थ में चंद्रमा का संचरण बड़ा सकारात्मक है। लव लाइफ में मामला उल्टा हो सकता है, पंचम भाव पीड़ित आज कहा जाएगा धनुराशि वालों के लिए। और चंद्रमा पंचम से छठे है दसम भाव में, तो आज कोई आपके प्रेम का दुश्मन एक्टिवेट होगा ही होगा और आपको एहसास भी हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज धनुराशि वालों को न्यूरो प्रॉब्लम और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज नागपंचमी है, शिवालय में जाकर के शिवलिंग पर जल चढ़ा दीजिए सामान्य रूप से। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 50। मकर राशि, बेहद सकारात्मक दिन कहा जाएगा। हर कदम पर आपका प्रभाव आज है। भाग्य स्थान पे चंद्रमा है, चतुर्थ भाव के स्वामी के नक्षत्र में है। पढ़ाई गजब की चलेगी आज, हर कदम पर लाभ होगा। व्यापार आपके लिए कुछ कष्ट दे सकता है, बिजनेस को लेकर के आप सतर्क हो जाइए। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम दिखाएगा, लाभ हर कदम पर होगा। सरकारी क्षेत्र को सुधारने में कामयाबी लाने का प्रयास करिए। सरकारी क्षेत्र में आज मकर राशि वालों को बहुत मेहनत करना पड़ रहा है। मैरिड लाइफ की बात करें तो आज मकर राशि वालों के लिए विवाद अचानक से पैदा होगा। चंद्रमा अपने से तृतीय में है, सप्तमेश होकर के, तो कोई षड्यंत्र भी आपके विरुद्ध मैरिड लाइफ में आज चल सकता है। लव लाइफ बेहतरीन है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, हर कदम पर लाभ हो रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन लीवर और किडनी की समस्या दिखाता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? गन्ने का रस आज शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत 55। कुंभ राशि, चंद्रमा आपके अष्टम में आ गए हैं आज और तृतीयेश के नक्षत्र में है, दशमेश के नक्षत्र में है। पढ़ाई में आज थोड़ा सा रुक रुक करके गति आएगी। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में कोई परेशानी नहीं होगी, मित्र साथ देंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज थोड़ा सा नोक झोंक का सामना करना पड़ सकता है, कार्य क्षेत्र में विवादास्पद स्थिति आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बिठाने में कामयाब रहेंगे। और जो स्त्रियां हैं कुंभ राशि की, उनको आज सावधान रहने की आवश्यकता है। मामला हाथ से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में और लव लाइफ, लव लाइफ तो आज संतुलित है, लेकिन हेल्थ में कई प्रकार के इशू आ सकते हैं। अष्टम के चंद्रमा के कारण कुछ पुरानी बीमारियां भी जागृत हो सकती हैं। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? शिवलिंग पर आज सरसों का तेल अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 51। अंतिम राशि मीन, सप्तम का चंद्रमा बहुत सकारात्मक है। आज कई प्रकार से आपको अवसर दे रहा है, शुभ प्रभाव में हैं आप। मानसिक प्रसन्नता भी आपको आज है। पढ़ाई में तो कुछ बड़ा हो ही रहा है। व्यापार कई प्रकार से परेशान करेगा, बिजनेस उलझन पैदा करेगा। प्राइवेट सेक्टर को आज संभालने की आवश्यकता है। नया काम अभी हाथ में ना लीजिएगा, आज पूरा नहीं हो पाएगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए यात्रा पर भेजे जाएंगे। आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व बहुत शुभ रहेगा। दाम्पत्य जीवन समस्त गिले शिकवे भुलाने का है। नई शुरुआत कर सकते हैं आज सातवें के चंद्रमा के सहारे। लव लाइफ, अब देखिए, मामला तो बहुत अच्छा है आज। पंचमेश होकर के चंद्रमा सातवें में है, तो विवाह आज तय जरूर हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज जुकाम खांसी हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आप भैया? जल्दी शिवलिंग पे, पे भंगर शंकर जी के मंदिर में चलिए, जल्दी जल्दी चलिए। एक धतूरा का फल अर्पित करें भोलेनाथ को प्रणाम करते हुए। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत बावन। तो राशियों की स्थिति समझ में आ गई हो। एक बार पुनः अब आपको बता दें कि आप कल हमसे बेंगलोर में मिल सकते हैं। कल हम बेंगलोर में हैं, अगर आपको अपॉइंटमेंट लेना है तो हमारे कार्यालय के नंबर पर तुरंत व्हाट्सएप कर लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का सक्सेस की। उल्टी हथेली पर कच्चा दूध और उसमें काले तिल लेकर शिवलिंग पर अर्पित करें मंदिर में जाके, आपका दिन पावन, पवित्र और शुभ होगा। आगे बढ़ते हैं दिनांक 21 अगस्त दिन सोमवार का भाग्याक्षर मेष, ख अक्षर वृषभ, ठ मिथुन, थ अक्षर कर्क, ग सिंह, व अक्षर कन्या, ह तुला, प अक्षर वृश्चिक, स धनु, न अक्षर मकर, भ कुंभ, ध अक्षर मीन, छोटा अ। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं जिन्हें सादे चौकोर कागज पर लिखकर रखने की आवश्यकता होती है। अब दिन आपका बम बम बीतेगा। आगे बढ़ते हैं और अब चलते चलते जान लेते हैं आयुष्मान भवः। तो 21 अगस्त को पैदा हुए लोगों का पूरे वर्ष को शुभ करने का उपाय है। पीपल की तीन परिक्रमा करके आज का दिन शुभ कर शुरुआत करें, शुभ करें। बड़ों का चरण छुएं, ग्यारह तुलसी के पौधे किसी पब्लिक प्लेस पे लगाएं और किसी जरूरतमंद को आज भोजन करा दें। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, अपने हाथों से किसी जरूरतमंद को खाना खिलाकर शिवालय में जाकर नागपंचमी आज है, पति पत्नी मिलकर अभिषेक जरूर कर दें, काम आपका बन जाएगा। सकारात्मक रहें, शुभ सोचें और हंसते रहें। आज के इस खास अंक में बस इतना ही। शाम को राशिफल देख करके प्लीज़ आप सब कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, हमारी मदद करें और सटीक शोध करने की। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रहदीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रहदीप। दीप एक, खुशियां अनेक।